आज हम इस वीडियो में करेंगे class 10th hindi Sparsh book का पाठ दो, मीरा के पद। मीरा के पद करने से पहले हम इनका जीवन परिचय देख लेते हैं। तो मीराबाई का जन्म जोधपुर के चौकड़ी यानी कुड़की गांव में सन 1503 में हुआ माना जाता है। तेरह वर्ष की उम्र में मेवाड़ के महाराणा सांगा के कुंवर यानी उनके जो पुत्र थे, उनके पुत्र भोजराज से उनका विवाह हुआ। मगर उनका जीवन जो था वो दुखों में बीता। बाल्यावस्था बाल्यावस्था यानी बचपन में ही उनकी माँ का देहांत हो गया। विवाह के कुछ ही साल बाद पहले पति, फिर पिता और फिर एक युद्ध के दौरान उनके ससुर का भी देहांत हो गया। यानी भौतिक जीवन में उनको बहुत निराशा मिली, पारिवारिक सुख उनको नहीं मिल पाया। इसी कारण मीरा ने घर परिवार त्याग दिया और वृंदावन में डेरा डाल पूरी तरह से गिरधर गोपाल यानी कृष्ण भगवान के प्रति वो समर्पित हो गईं। यानी मीराबाई जो हैं वो भगवान कृष्ण की भक्ति में लीन हो गईं। उन्होंने अपना बचा हुआ जीवन उनको समर्पित कर दिया। मध्यकालीन भक्ति आंदोलन की आध्यात्मिक प्रेरणा ने जिन कवियों का जन्म दिया है उनमें से मीराबाई का भी एक विशिष्ट स्थान है। इनके पद पूरे उत्तर भारत सहित गुजरात, बिहार और बंगाल तक प्रचलित हैं। मीरा हिंदी और गुजराती दोनों ही कवित्री मानी जाती हैं, यानी इनकी जो भाषा थी वो हिंदी भी थी और गुजराती भी। संत रैदास की शिष्या मीरा की कुल सात आठ कृतियाँ ही उपलब्ध हैं। मीरा की भक्ति दैन्य और माधुर्य भाव की है। इन पर योगियों, संतों और वैष्णव भक्तों का सम्मिलित प्रभाव पड़ा है। मीरा के पदों की भाषा में राजस्थानी, ब्रज और गुजराती का मिश्रण पाया जाता है। वह पंजाबी, खड़ी बोली और पूर्वी के प्रयोग भी मिल जाते हैं। यानी इनकी जो मीरा के पद जो हैं उनकी भाषा राजस्थानी, ब्रज और गुजराती में तो है ही, साथ ही साथ उनमें पंजाबी और खड़ी बोली भी मिल जाती है। तो चलिए मीरा के पद देख लेते हैं। तो मीरा के पद शुरू करते हैं। पहला दिया हुआ है, हरि आप हरो जनरी भीर, द्रौपदी री लाज राखी आप बढ़ायो चीर, भगत कारण रूप नर हरि धरयो आप शरीर, बुढ़तो गजराज राखयो काटी कुंजर पीर, दासी मीरा लाल गिरधर हरो महारी भीर। तो इसके अर्थ देख लेते हैं। हरि यानी श्री कृष्ण जी, जन यानी भक्त जो होते हैं उनको यहाँ पे जन कहा गया है। भीर का अर्थ होता है दुख या तकलीफ, दर्द। लाज माने होता है इज्जत या फिर मान सम्मान। बढ़ायो यानी बढ़ाना। चीर होता है साड़ी या फिर कपड़ा।
नरहरि का मतलब होता है नरसिंह का अवतार रखना, शरीर यानी शरीर यानी बॉडी। गजराज होता है हाथियों का राजा ऐरावत, उसको गजराज कहते हैं। कुंजर कहते हैं हाथी को। काटी का मतलब मारना। लाल गिरधर होते हैं श्री कृष्ण और महारी का मतलब यानी हमारी। प्रस्तुत पद में मीराबाई जी ने भगवान श्री कृष्ण के प्रति अपने भक्त प्रेम का वर्णन करते हुए कहा है कि आप अपने भक्तों के सभी प्रकार के दुखों को हरने वाले हैं, अर्थात दुखों का नाश करने वाले हैं। मीरा उदाहरण देते हुए कहती हैं कि जिस तरह से द्रौपदी यानी जिनको उन्होंने अपनी बहन माना था, उनकी इज्जत को बचाने के लिए साड़ी के कपड़े को आप बढ़ाते चले गए। जब महाभारत में द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था तो भगवान श्री कृष्ण ने ही उनकी सहायता की थी। और दूसरा उदाहरण देती हैं, जिस तरह से आपने अपने भक्त प्रहलाद को बचाने के लिए नरसिंह का शरीर धारण कर लिया था। नरसिंह का मतलब जिसका मुख जो है शेर का और शरीर मानव का हो, तो उसको नरसिंह बोलते हैं। तो नरसिंह भगवान का रूप धारण कर लिया था। और तीसरा उदाहरण देती हैं मीराबाई गजराज का। गजराज जो हाथियों के राजा हैं, जिनका नाम ऐरावत है, वो भगवान इंद्र के वाहन भी हैं और श्री कृष्ण ने उनकी भी जान मगरमच्छ से बचाई थी। उन्होंने मगरमच्छ के चंगुल से उनको छुड़ाया था। तो मीराबाई कहती हैं, हे कृष्ण भगवान, उसी तरह आप अपनी इस दासी के भी सारे दुखों को हर लीजिए, अर्थात मुझे कष्ट मुक्त कर दीजिए। तो चलिए अब दूसरा पद देख लेते हैं। दूसरा पद है, श्याम महाने चाकर राखो जी, गिरधारी लाला महाने चाकर राखो जी। चाकर रहसियु बाग लगासियु, नित उठ दसरण पासियु। बिंद्रावन री गुंज गली में गोविंद लीला गासियु। तो यहाँ पर मीराबाई जो हैं वो अपने कृष्ण के प्रति जो अपनी भक्ति है उसकी भावना को उजागर करते हुए कहती हैं कि हे श्री कृष्ण, आप मुझे अपना नौकर बना के रख लो। अर्थात मीरा किसी भी तरह श्री कृष्ण के नज़दीक रहना चाहती हैं, फिर चाहे वो नौकर ही क्यों ना बन के रहें। मीरा कहती हैं कि नौकर बनाकर मैं आपके बागीचा लगाऊंगी ताकि सुबह उठकर रोज़ आपके दर्शन पा सकूं। मीरा कहती हैं कि वृंदावन की सकरी गलियों में मैं अपने स्वामी की लीलाओं का बखान करूंगी।
चाकरी में दसरण पासियु, सुमरण पासियु खर्ची, भाव भक्ति जागिरी पासियु, तीनों बाता सरसी। मोर मुकुट पीताम्बर सोहे, गल बैजंती माला, वृंदावन में धेनु चरावे, मोहन मुरली वाला। तो मीरा कहती हैं कि वृंदावन की सकरी गलियों में मैं अपनी स्वामी यानी श्री कृष्ण की लीलाओं का बखान करूँगी, सबको बताऊँगी। मीरा का मानना ये भी है कि नौकर बनकर उनको तीन फायदे होंगे। पहला, उन्हें हमेशा श्री कृष्ण के दर्शन प्राप्त होंगे। दूसरा, उन्हें अपनी प्रिय की याद नहीं सताएगी। और तीसरा, उनकी भाव भक्ति का साम्राज्य बढ़ता ही जाएगा, यानी वो उनके नज़दीक रहेंगी तो वो अपने भगवान के पास रहेंगी। ऊंचा ऊंचा महल बनाओ, बीच बीच राखूं बारी, सावरिया रा दसरण पासियु, पहर कुसुम्बी सारी। आधी रात प्रभु दसरण दिजियो जमुना जी रे तीरा, मीरा रा प्रभु गिरधर नागर हिवड़ो घड़ो अंधेरा। तो यहाँ पर मीराबाई जो हैं वो श्री कृष्ण के रूप का बखान करती हुए कहती हैं कि उन्होंने पीले वस्त्र पहने हुए हैं, धारण किए हुए हैं, सर पर मोर का जो पंखों का मुकुट है वो विराजमान है, गले में वैजंती फूल की माला धारण किए हुए हैं और वृंदावन में गाय चराते हुए जब वो मोहन मुरली बजाते हैं तो सबका मन मोह लेते हैं। यानी जब श्री कृष्ण अपनी मुरली बजाते हैं तो वृंदावन में जितनी भी गाय होती हैं वो उन पर मुग्ध हो जाती हैं, मग्न हो जाती हैं। मीरा कहती हैं कि मैं बागीचों के बीच ही ऊंचे ऊंचे महल बनाऊंगी और कुसुम्बी साड़ी पहनकर अपने प्रिय के दर्शन करूंगी। अर्थात श्री कृष्ण के दर्शन के लिए वो श्रृंगार करेंगी, सजेंगी। मीरा कहती हैं कि हे प्रभु गिरधर स्वामी, मेरा मन आपके दर्शन के लिए इतना बेचैन है कि वह सुबह का इंतज़ार नहीं कर पा रहा। मीरा चाहती हैं कि श्री कृष्ण उनको आधी रात को ही जमुना नदी के किनारे पर दर्शन दें। तो मीराबाई जो हैं वो अपनी भक्ति में इतनी लीन हैं और श्री कृष्ण से वो अपने जो प्रेम भाव व्यक्त कर रही हैं कि उनसे सुबह का इंतज़ार नहीं हो पा रहा कि वो अपने प्रभु के दर्शन करें। तो वो उनसे रिक्वेस्ट करती हैं कि आप मुझे जमुना के किनारे ही अपने दर्शन दे दीजिए, मुझसे इंतज़ार नहीं हो रहा। तो ये जो पद हैं इनका अर्थ मैंने आपको बता दिया, इनकी वर्ड मीनिंग्स भी देख लेते हैं। चाकर होता है नौकर, गिरधारी लाल यानी यहाँ पर भगवान की श्री कृष्ण की बात की गई है। श्याम भी श्री कृष्ण का ही नाम है। रहस्यु यानी रहकर, नित यानी हमेशा।
दसरण होता है दर्शन पाना। जागरी होता है जागीर या फिर साम्राज्य। कुंज होता है संकरी, जो पतली पतली गलियां होते हैं उसे कुंज कहते हैं। पीताम्बर यानी पीले वस्त्र, क्योंकि जो भगवान श्री कृष्ण हैं उन्होंने पीले वस्त्र पहने हैं और बैजंती माला पहनी हुई है। धेनु कहते हैं गाय को। बारी यानी बागीचा। बीच बीच यानी बीच बीच में। बनाव का मतलब होता है बनाना और बारी का मतलब होता है बागीचा। पहर कुसुम्बी साड़ी यानी कुसुम्बी साड़ी पहनकर, पहर माने पहनना। दसरण यानी दर्शन और तीरा होता है किनारा, अधीरा होता है व्याकुल होना और हिवड़ो यानी उनका मन जो है वो उसमें बहुत घना अंधेरा है, तो वो कह रही हैं कि आप मुझे रात में ही दर्शन दे दीजिए जमुना के किनारे। तो ये मैंने आपको शब्दों के अर्थ भी बता दिए, दोनों पद की व्याख्या भी बता दी। आपको कैसी लगी ये ज़रूर बताइएगा। इसके प्रश्न अभ्यास हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you. पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।